जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो सभी एक्स सर्विसमैन भाइयों के लिए जो ये समझ रहे हैं कि हमारी जो पेंशन आ रही है, क्या हमारी बेसिक पेंशन में कोई बढ़ोतरी होगी या हमारा जो डीए उसमें और कितनी बढ़ोतरी होगी, यानी 2024 आपके लिए किस तरीके से खास है। हमारे टेंटेटिव माइंड में होना चाहिए था इस साल हमारे लिए ये ये चीजें हैं और इस तरीके से हमारी बेसिक पेंशन में बढ़ोतरी होगी और हमारे डीए डीआर में बढ़ोतरी होगी। और जैसे ही गवर्नमेंट द्वारा बनती तो वो क्या और घोषणा कर सकती है, क्या OROP में सुधार कर सकती है, यानी OROP 3 में कितनी बढ़ेगी, सारी चीज। यदि आपका डीए 50% हो गया है, इस महीने आपकी सैलरी कितनी आएगी, जुलाई में फिर बढ़ेगा कितनी आएगी, यदि OROP 3 बनता है तो कितनी आएगी। और इससे पहले कि बहुत सारे लोग मुझे कॉल करते हैं कि सर फलाना 2016 के बाद कोई बता रहा है यूट्यूबर के इसमें इतनी चीजें बढ़ रही हैं, भाई हमें इसके बारे में कोई जानकारी नहीं। जो सरकारी एमओडी की साइट पे जो चीजें हैं या जो होने वाली हैं, जिनके सर्कुलर हैं, उनके हिसाब से तो हम बात कर सकते हैं। फलाना ये कह रहा है कि इसकी ऐसे बढ़ेगी तो वो ज-, उसकी वो जाने। तो आइए दोस्तों हम बात करते हैं <clears throat> कि 2024 पेंशन बढ़ोतरी अप्रैल से लागू, यानी 2024 में कौन-कौन सी पेंशन की बढ़ोतरी होगी और कुछ चीजें अप्रैल में जो सो कि इस महीने आपका डीए के साथ बढ़ के आएगी तो आपका टोटल पेंशन आपके खाते में कितनी आएगी, उसके बाद जुलाई में डीए लगेगा या जुलाई में OROP 3 होगी। ये सारी चीजें हैं जो कि तथ्य हैं और हकीकत है, इसके ऊपर हम बात जरूर करेंगे। जैसा कि आप बोर्ड पे देख सकते हो, मैंने रैंक लिखा है सिपाही 15 साल, सिपाही 17 साल, नायक टीएस 18 साल, नायक 22 साल, हवलदार 24 साल, ऑनरी नायब सूबेदार है और नायब सूबेदार अबल केसीपी 24 या 26 साल, सूबेदार 28 30 साल और सूबेदार मेजर 32 साल, लेफ्टिनेंट और कैप्टन 32 और 34 साल। जैसा कि हम समझ रहे हैं। अब इसमें मैं क्लियर कर देता हूं कि ये जो आपकी बेसिक है वो 1 जुलाई 2019 से प्रभावी है। अब इससे कुछ लोग ज्यादा ले रहे हैं या कुछ लोग कम ले रहे हैं, कम ले रहे हैं तो उनका तो सुधार हो गया, हो गया। अभी आपकी नेक्स्ट OROP जुलाई 2024 में होगी तब सुधार होगा। अब वो ज्यादा ले रहे हैं तो उनका और कितना आगे बढ़ेगा वो सारी चीज बात करेंगे। जैसे कि अभी टेंटेटिव बताते हैं कि यदि किसी सिपाही की 15 साल सर्विस है 18,807 उसकी बेसिक पेंशन मिनिमम होना चाहिए। ये एवरेज करके दिया है तो आप इतना तो मान लो ये आपका हक है 18,807। और जब आपका 50% अभी जो डीए लग के आएगा अप्रैल में वो आएगा 9,403 और आपकी टोटल पेंशन 28,210 होनी चाहिए। और क्योंकि जैसा कि 3 महीने का डीए का एरियर आ गया है, आप 50% पेंशन के साथ बढ़ोतरी आपकी पेंशन खाते में आएगी, लगभग आपकी 1 मई को आस या 30 अप्रैल के आसपास आ जाएगा, मैसेज आएगा जैसे आपको इंटीमेशन कर दिया जाएगा। 17 साल है उसकी भी उतना ही तनख्वाह है, डीए भी उतना ही बनेगा, तो बेसिक उसका टोटल इतना आएगा। नायक टीएस 18 साल है, 20,107 है, 10,053 उसका डीए और 30,160 उसकी आएगी।
आगे की बात थोड़ा बाद में करते, पहले देख लेते हैं। और नाइक 22 साल का है इक्कीस हज़ार दो सौ चवालीस, दस हज़ार छः सौ बाईस उसका डीए मिला करके इकतीस हज़ार आठ सौ छियासठ उसकी आएगी। हवलदार 24 साल है जिसका मिनिमम बाईस हज़ार दो सौ सत्तावन है तो उसकी टोटल तैंतीस हज़ार तीन सौ पिचासी आएगी। और नायब सूबेदार ऑनरी है तेईस हज़ार सात सौ पचास उसकी पैंतीस हज़ार छः सौ पच्चीस आएगी। और नायब सूबेदार ए सी पी वन है तो उसकी सैंतीस हज़ार दो सौ सैंतीस आएगी। सूबेदार 28 साल और 30 साल का है तो चवालीस हज़ार पाँच सौ पचास और छियालीस हज़ार पाँच सौ आएगी। ये सूबेदार मेजर साहब हैं तो उनका सोलह हज़ार सात सौ डी ए आएगा और पचास हज़ार सौ टोटल पेंशन आएगी। और लेफ्टिनेंट साहब की आएगी इकसठ हज़ार आठ सौ और कैप्टन की पैंसठ हज़ार पाँच सौ बारह। ये अभी आप इसके हकदार हो चुके हैं, यानी ये चीज लागू हो गई आपकी, यानी ये आपके रैंक के हिसाब से आपकी बेसिक पहले जुलाई 2019 में, अब डीए का ठप्पा लग गया है, एरियर आ गया है और अप्रैल में ये आपके खाते में इतना आना चाहिए। अब मैं बात करूंगा, अप्रैल निकल गया, मई जून और जुलाई, मई जून फिर एक जुलाई, दो महीने बाद फिर आपकी कहां बढ़ रही है, जुलाई में लगभग चार परसेंट, लगभग चार परसेंट के चांसेस हैं। जैसे आपको इसी तीस तारीख को यानी आपके आठ दिन बाद क्लियर हो जाएगा, लगभग क्लियर हो जाएगा। आप समझ सकते हो चार परसेंट ही बढ़ता बढ़ता है तो ये जो टोटल पे है उसमें लगभग आपका 720 इनका बढ़ेगा, 800, 850, 880, 960, 1000, 1200, 1320, 1600, 1700, ये इसमें ऐड कर दो तो आपकी फुल टोटल पेंशन में यानी डीए आपका लगभग 50 से चौवन हो जाता है। तो चार परसेंट की बढ़ोतरी वो जुलाई में, ये पक्की चीज है, इसमें कोई कयास नहीं है, इसमें कोई आपको कुछ करना नहीं है, इसमें कुछ नहीं करना, ये ऑटोमेटिक यहां से होना ही होना है दोस्तों। इसके लिए किसी सर्कुलर की जरूरत नहीं है, कहीं आपको भागने की जरूरत नहीं, ये आपकी ये बढ़ेगी। अब मैं बात करूंगा वन रैंक वन पेंशन थ्री की, जो कि एक जुलाई 2024 से प्रभावी है। अब प्रभावी है मतलब अब इसकी घोषणा कब होती है, सरकार एक बनेगी, फिर इसका जैसा कि देखा होगा कि पिछला हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट में केस था तो डिले हुआ, बट शायद अब नहीं होगा। जैसे सुप्रीम कोर्ट ने सीधे आदेश दे रखे हैं कि ड्यू टाइम पर सर्कुलर नंबर ट्रिपल सेवन निकलेगा, ड्यू टाइम पर आपके जिस तरीके से आपकी बढ़ोतरी यदि एरियर बनता है तो वो भी चार किस्तों में ही मिलेगा, और उसकी जो भी कंडीशंस हैं, जो भी उसका क्यू आर है कि सत्तर साल है विडो, उसको वन टाइम मिलेगा, अदरवाइज चार किस्तों में मिलेगा। और ये सारी चीजें पहले से ले डाउन है, चाहे ट्रिपल फाइव देख लो सर्कुलर, चाहे ट्रिपल सिक्स देख लो, एक ही भाषा है सब में। और सेम चीज है कि प्रीमेच्योर retirement को लागू नहीं है, और भी इसमें बहुत सारी चीज जुड़ सकती है, फायदे वाली चीज तो कमी देखने को मिल रही है। अब इसमें हम बात कर रहे हैं OROP थ्री में, तो इनका जो अठारह ये जो खाका है बेसिक अब बदलेगा जाके, ये जितना है आपका ये सारा बदलेगा, और बदलेगा तो फायदा होगा ही होगा। ये बदलेगा, तो इसके ऊपर लगने वाला जो 54% डीए इसका भी असर इसमें होगा। अब होगा कितना, तो जैसे एक नॉर्मल कैलकुलेशन है, आपको बता रहा हूं, 20,450 सिपाही है तो 21,075, नायक है टीएस 22,175, पूरी सर्विस करके आ रहा है 23,925, हवलदार जो 22,257 है उसकी 24,900 और 23,750 है इसकी 26,800, 24,825 वाले हैं तो 27,625, सूबेदार 29,700 और 31,000 वाले 33,000 और 33,400, सूबेदार मेजर 33,400 तो 35,650, लेफ्टिनेंट 41,200 है तो 43,725 और कैप्टन 43,675 है तो 46,375। लगभग इसके आसपास फिगर रहने की संभावना है, कम भी हो सकता है, थोड़ा बहुत ज्यादा भी हो सकता है। तो ये 2024 में, तो आपके लिए 2024 में अभी 50% डीए, फिर जुलाई में डीए, फिर OROP डीए, जो कि इसमें इनके नियम सब बने हुए हैं। इसके लिए सरकार के हाथ में कुछ नहीं कि वो घोषणा करेगी या नहीं करेगी। बाकी चीजें इधर उधर से आ रही हैं, उसके बारे में मैं ज्यादा हस्तक्षेप नहीं कर सकता। धन्यवाद।